हज़ार मीटर का जो मेरा रिकॉर्ड था वो बहादुर सिंह थे रेलवे में, उन्होंने तोड़ा।
राम राम सभी को। आपको पता चल ही गया होगा मेरे यूट्यूब Channel का नाम Sports Safar Channel है और थोड़ी देर में ये भी पता चल जाएगा मैंने ये नाम क्यों रखा है Sports Safar Channel. और आज मैं मिलवाने जा रहा हूँ आपको Olympian Gopal ji Saini से। आपको पता ही होगा इनके बारे में, नहीं पता है चलो इन्हीं से सुन लेते हैं।
मेरा नाम Gopal Saini है। मैंने एक सन 1980 में मास्को ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था और मैं चार बार एशियाड खेला हूँ। एशियाड का मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ। मैं पहला भारतीय athlete हूँ जो चौदह मिनट के नीचे पाँच हज़ार मीटर दौड़ा और आठ मिनट चालीस सेकंड के नीचे तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज दौड़ा। अभी बयालीस साल से मेरे रिकॉर्ड है, करीब सोलह रिकॉर्ड हैं जो अभी तक चल रहे हैं विभिन्न इवेंट में, विभिन्न प्रतियोगिताओं में।
सर आपने ये गेम क्यों चूज किया?
ऐसा मैंने क्या हुआ कि मेरे को खेल कूद देखने का बड़ा शौक था। मैं कुश्ती के या पहले दंगल होते तो उसमें मैं पहलवानी देखने जाता था, फिर जो भी खेल होते थे तो उन खेलों को मैं देखता था। तो सन उन्नीस सौ पिचहत्तर में क्या है, कबड्डी टूर्नामेंट हुआ नेशनल, वो मैंने देखा। उस देखने के बाद में मेरे मन में भी जब मेडल वगैरह बच्चों ने पहने तो मुझे भी लगा कि मुझे भी कुछ ऐसा काम करना चाहिए कि जिससे कि मैं मेडल पहनूं। तो फिर मैंने धीरे धीरे मेरी जो कदकाठी थी इसके हिसाब से मैंने ये दौड़ का ही चुना, क्योंकि मैं न ज़्यादा लंबा न ज़्यादा छोटा, मीडियम साइज़ का हूँ। तो मीडियम साइज़ के लिए एथलेटिक्स में ही सब कुछ ठीक रहता है। और एक ये इंडिविजुअल इवेंट है, इसमें कोई सिफारिश की ज़रूरत नहीं होती, खुद की मेहनत के बल पे आदमी आगे बढ़ता है। इसलिए मैंने इसको एथलेटिक्स को चुना और इसमें भी मैंने लंबी दौड़ को चुना। नहीं तो मैं जैसे हाई जंप करता या हर्डल करता या लॉन्ग जंप करता तो हो सकता था कि मैं इतना सक्सेसफुल नहीं होता, इसलिए मैंने ये लंबी दौड़ को चुना।
सर आपके कौन कौन से गेम में क्या क्या मेडल हासिल किए और आपके कितने क्या रिकॉर्ड रहे, आजकल के खिलाड़ियों को भी बता दीजिए।
मेरा तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज में नेशनल रिकॉर्ड रहा है। पाँच हज़ार मीटर में मैं पहला भारतीय athlete हूँ जो चौदह मिनट के नीचे पाँच हज़ार मीटर दौड़ा। भारतीय इतिहास में आज तक कोई खिलाड़ी मेरे पहले नहीं दौड़ा। और अभी मेरे पंद्रह सौ मीटर, दस हज़ार मीटर और तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज और सब में क्या है करीब सोलह सत्रह रिकॉर्ड स्टेट के, इंटर यूनिवर्सिटी के, वर्ल्ड रेलवे के। चूँकि मैं पहले रेलवे में भी काम करता था, इंडियन पुलिस में, पुलिस में भी मैं था, तो मेरे इस तरह से सोलह सत्रह रिकॉर्ड अभी वर्तमान में चल रहे हैं जो कि विभिन्न प्रतियोगिताओं के हैं।
सर आपके कितने क्या मेडल है और आपको कितने क्या अवार्ड प्राप्त हुए?
से चौदह साल तक नेशनल चैंपियन रहा और मैंने हर नेशनल मीट में मैंने दो मेडल जीते हैं। और वर्ल्ड की जितनी भी प्रतियोगिताएं हैं उसमें मैंने India को रिप्रेजेंट किया है और विश्व प्रतियोगिता होती है उसमें मैंने दो बार एशिया महाद्वीप को रिप्रेजेंट किया है। India में ऐसा कोई भी खिलाड़ी नहीं है जिसने एशिया महाद्वीप में भारत का दो बार प्रतिनिधित्व किया हो।
मुझे एथलेटिक्स में ARJUN AWARD मिला है। भारत सरकार का जो सबसे बड़ा खेल का अवार्ड है वो ARJUN AWARD मिला है मुझे सन 1980 में। और Rajasthan का जो सबसे बड़ा खेल अवार्ड है Maharana Pratap, वो मुझे मिला है। Rajasthan श्री मिली है। और जो भी अवार्ड है करीब करीब मुझे सब खेल किससे संबंधित है वो करीब करीब मुझे सब मिल चुके हैं। देखिए, ये तो मैं जैसे हमारे भारत की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी जी, उनके से मैं सम्मानित हुआ। फिर हमारे प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी जी, इनसे मैं सम्मानित हुआ। फिर हमारे प्रधानमंत्री थे नरसिम्हा राव जी, इनसे सम्मानित रहा। हमारे मुख्यमंत्री रहे हरदेव जोशी जी, इनसे रहा। और ये सारे मेडल जो आप देख रहे हैं ये मेरे ही जीते हुए हैं। जो पीले रंग के हैं वो गोल्ड हैं और वाइट कलर के हैं जो सिल्वर हैं, बाकी जो कांस्य हैं तो ज़्यादातर तो गोल्ड और सिल्वर हैं, कांस्य पदक कम ही हैं। और ये मेरा क्या है कि ARJUN AWARD जो मुझे 1980 में मिला था उसके राष्ट्रपति भवन का है। उस टाइम पे संजीवन रेड्डी हमारे राष्ट्रपति थे। ये सारे मेडल जो आप देख रहे हैं फ़ोटो, ये सारा उसी का है। और ये सारा जो भी आप ये देख रहे हैं ये सब मेरे जीते हुए हैं। और ये Maharana Pratap है, अवार्ड है, ये अपने Rajasthan का स्पोर्ट्स का सबसे बड़ा अवार्ड है। और ये क्या है कि हमारे ये सारे पदक वगैरह जो हैं ये आप देख रहे हैं। और ये हमारा ARJUN AWARD है जो भारत सरकार हमें देती है। ठीक है, ये इधर आप देखिए, ये मैं ये ARJUN AWARD है। ये सबसे बड़ा पुरस्कार खेल के लिए होता है, ये खिलाड़ियों को ही मिलता है खेल के लिए। तो इस तरह से ये सारे मेडल मेरे आप देख रहे हैं, वो सारे मेडल इसमें हैं।
सर, आपका ये स्टीपल चेस का रिकॉर्ड कितने साल रहा?
मेरा स्टीपल चेज का जो रिकॉर्ड है करीब 41 साल तक रहा। अभी करीब एक सवा साल पहले ये रिकॉर्ड टूटा है। लेकिन मैं तो यही कहना चाहता हूँ यूथ को कि भाई रिकॉर्ड इतने ज़्यादा देर रहने नहीं चाहिए, रिकॉर्डों को जल्दी जल्दी टूटना चाहिए, आप लोगों को मेहनत करना चाहिए। और रिकॉर्ड हमेशा जो बनते हैं वो टूटने के लिए बनते हैं। तो ये Rajasthan का या देश का दुर्भाग्य कि मेरा 41 साल तक रिकॉर्ड चला, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मैं तो यूथ को यही आह्वान करना चाहता हूँ कि आप मेहनत करें और साल में एक दो रिकॉर्ड हमेशा तोड़ें, जिससे कि हमारे देश का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम रोशन हो सके।
सर, आपके ये रिकॉर्ड किस किस ने तोड़े थे?
अविनाश साल्वे महाराष्ट्र का, जो कि आर्मी में नौकरी करता है, उसने मेरा ये रिकॉर्ड तोड़ा। और 5000 मीटर का जो मेरा रिकॉर्ड था वो बहादुर सिंह थे रेलवे में, उन्होंने तोड़ा।
आपने ये जो जो कंपटीशन खेले उनमें आपका क्या-क्या अनुभव रहा?
जैसे मैं पहली बार खेला था तो मैं क्या है पहले सिंडर ट्रैक पर प्रैक्टिस करता था। तो सिंडर ट्रैक पे तो प्रैक्टिस का अलग ही रहता है। और जब प्रतियोगिता तेहरान में जब मैं फर्स्ट टाइम गया सन 1975 में, तो वहाँ पे क्या सिंथेटिक ट्रैक था, हमने कभी देखा ही नहीं था, वो रबड़ का होता है। उसके द-, उसको दौड़ने के लिए जूते भी अलग होते हैं, उसकी दौड़ने की स्टाइल भी अलग होती है। तो हम जब यहाँ से दौड़ते दौड़ते हम गए तो बाद में हमें वहाँ जाना पड़ा, तो वहाँ मेरे पास जूते भी नहीं थे उस ट्रैक के जूतने के लिए।
तो फिर मैं नंगे पाँव भी वहाँ पे पाँच हज़ार मीटर भागा और वहाँ एशिया के करीब बीस बाईस देशों के खिलाड़ी आए हुए थे। फिर मैंने उनको पहली प्रतियोगिता में सभी खिलाड़ियों को हराया, जो कि बड़े महंगे महंगे जूते उन्होंने स्पाइक्स वगैरह, किट वगैरह पहन रखा था, उनको मैंने हराया।
सर, आपको गेम स्टार्ट करने के बाद में कितनी सारी मुश्किलें आई?
देखिए, गेम स्टार्ट करने में तो अब तो फिर भी क्या है कि मैं बताऊँ, खिलाड़ियों को कहना चाहता हूँ कि अभी और पहले टाइम में ज़मीन आसमान का अंतर है। पहले न तो सिंथेटिक ट्रैक था, अब जैसे Rajasthan में पांच सिंथेटिक ट्रैक बन गए, ऐसे ही इनके दौड़ने के लिए जो ब्रांडेड कंपनी के जूते हैं वो पहले मिलते नहीं थे, लेकिन आजकल सभी तरह का जो ब्रांडेड कंपनी का जूता है, स्पाइक्स है, सब पूरे भारतवर्ष में उपलब्ध है। इसके अलावा जैसे खुराक है, फिजियोथेरेपिस्ट है, साइंटिफिक लैब है, टेक्निक है, कोचिंग है, साधन है, ये सब पहले हमारे टाइम पे कुछ भी नहीं था। डाइट है, हम लोग India कैंप में भी थे तो हमें दो पीस पनीर के एक छोटी सी कटोरी में हमें रिच डाइट के रूप में वो मिलता था। लेकिन अब जैसे भारत सरकार की तरफ से ये सारे साधन उपलब्ध हैं, तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि आज के टाइम में और पहले के टाइम में ज़मीन आसमान का अंतर है। अब तो खिलाड़ियों में, यूथ में दम होना चाहिए कि वो मेहनत करें और आगे बढ़ें।
जब आप ओलंपिक खेलने गए तो आपका कैसा क्या अनुभव रहा?
देखिए, ओलंपिक क्या होता है, किसी भी खिलाड़ी के लिए कुंभ स्नान की तरह होता है। जब खिलाड़ी प्रैक्टिस करता है तो उसकी इच्छा ये रहती है कि मैं ओलंपिक जाऊं, ओलंपिक में अपने देश का प्रतिनिधित्व करूं, क्योंकि ओलंपिक एक ऐसी प्रतियोगिता है जिसमें सारे विश्व के खिलाड़ी एकत्रित होते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, खाते हैं, खेलते हैं, सारे प्रैक्टिस करते हैं, एक दूसरे को मिलने का मौका मिलता है, एक साथ दौड़ने का, एक साथ खेलने का मौका मिलता है। तो किसी भी खिलाड़ी के लिए ये होता है कि वो एक ओलंपिक में जाना, उसमें अपने देश का प्रतिनिधित्व करना एक क्या है, कुंभ स्नान की तरह है। तो इसमें क्योंकि ओलंपिक में जाने के लिए कोई भी खिलाड़ी वहाँ जा नहीं सकता, क्योंकि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की कुछ नॉर्म्स हैं, उन नॉर्म्स को क्लियर जो करता है खिलाड़ी वो ही खिलाड़ी जाता है। जैसे मैं अस्सी की बात बताऊं, पूरे भारतवर्ष से हम दस खिलाड़ी गए थे, तो इसलिए जैसे एशियाड में करीब सत्तर अस्सी खिलाड़ी जाते हैं, जबकि ओलंपिक में हम दस खिलाड़ी गए थे। तो ओलंपिक में अपने देश का प्रतिनिधित्व करना बहुत कठिन काम है। इसलिए एक खिलाड़ी के लिए, मेरे लिए भी बहुत सौभाग्य की बात थी कि मैंने जो निश्चय किया वो निश्चय मैंने पूर्ण करने के लिए मुझे मौका मिला और मैं गया।
आजकल के खिलाड़ियों की क्या क्या गलती होती है इस टाइम पे?
देखो, आज के खिलाड़ियों को मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि जैसे हम लोग देख रहे हैं, हम स्टेट मीट कराते हैं। अभी मैं चूरू में गया तो मुझे बाहर बड़े इंजेक्शन मिले, वो मैं इकट्ठा करके भी लाया। तो मैं तो आज के खिलाड़ियों को यही कहना चाहता हूँ कि वो अनुचित तरीका न अपनाएं। पूरे वर्ल्ड में रिसर्च हो गया है कि जो लड़का प्राकृतिक रूप से तैयारी करता है, प्राकृतिक खुराक खाता है, तो वो खिलाड़ी अच्छे परफॉर्मेंस देता है कि न दवाई देने वाला। दवाई देने वाला खिलाड़ी एक बार तो क्या है अपनी परफॉर्मेंस दे सकता है, लेकिन उसके इतने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हैं कि उन तरीकों को किसी भी खिलाड़ी को नहीं अपनाना चाहिए। जबकि पहले तो खिलाड़ी एनासिन भी नहीं लेते थे, हम लोग इतने बड़े बड़े खिलाड़ी रहे, लेकिन हमने कभी एनासिन भी नहीं ली क्योंकि हमारे न तो जुकाम हुआ न बुखार हुआ, तो हमें लेने का मौका भी नहीं मिला। अब ज़रा ज़रा से बच्चे स्टेट में, डिस्ट्रिक्ट में सुइयाँ लगा रहे हैं, ये बहुत गलत तरीका है। हम नाडा भी बुलाते हैं, इनके मेडिकल टेस्ट भी कराते हैं, मेडिकल के टाइम पे भाग जाते हैं, फिर छुप जाते हैं, किसी पे एक्शन लेते हैं। और अब तो पार्लियामेंट में बिल भी पास हो गया है कि जैसे छः महीने की सज़ा है और दो लाख रुपए जुर्माना है। और अभी हमारी फेडरेशन ने ये भी कहा है कि जो बच्चा ये बताएगा कि ये खिलाड़ी इस तरह की दवाई ले रहा है, ये कोच इसको दे रहा है, तो हम उस खिलाड़ी को फेडरेशन हमारी पाँच हज़ार रुपये का इनाम देगी और उसका नाम भी गुप्त रखेगी। तो इसलिए मैं खिलाड़ियों को यही कहना चाहता हूँ कि वो सावधानी से अपनी प्रैक्टिस करें, अपनी मेहनत करें, अनुचित तरीका न अपनाएं, क्योंकि अनुचित तरीके से आपको नुकसान ही नुकसान होगा, कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है।
आजकल के खिलाड़ी फ़ोन के अंदर ज़्यादा बिजी रहते हैं और रेस्ट भी नहीं करते, पूरे दिन घूमते रहते हैं, उनको आप क्या सलाह देना चाहते हो?
देखिए, ये मैं बताऊं, एक तो ये मोबाइल जो है सभी खिलाड़ियों का क्या है कि जो अपना दिमाग जो है उसको ख़राब करता है। सब बच्चे यूट्यूब में खोल के क्या है कोचिंग, जैसे उनका जो कोच है वो प्लानिंग करता है कि मेरे बच्चे को इस हफ्ते में क्या करना है, नेक्स्ट हफ्ते में क्या करना है और आगे क्या करना है। उसके हिसाब से कोच मेहनत करवाता है, उसकी प्लानिंग करता है। लेकिन बच्चे क्या सारे दिन मोबाइल में लगे रहते हैं, यूट्यूब खोल के नए नए वर्ल्ड क्लास खिलाड़ियों के क्या है कि कोचिंग का जो तरीका है उसको देखते हैं और उससे अपनी तुलना कर कर आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन मैं तो उनको यही कहना चाहता हूँ कि हर एक खिलाड़ी की अपनी क्षमता होती है, अपनी क्षमता के साथ क्लाइमेटिक कंडीशन है, अपनी खुराक है, ये सब चीज़ें खिलाड़ी को देखना पड़ता है। और इसलिए ये मोबाइल में न रह के अपना जो कोच बताता है उसी में आपको विश्वास करना चाहिए। दूसरा ही क्या है, सारे दिन जब कोई खिलाड़ी प्रैक्टिस करके आता है तो उसको आराम की भी ज़रूरत है रिकवरी के लिए। अगर आप सारे दिन मोबाइल में लगे रहेंगे तो आपकी रिकवरी नहीं होगी और मोबाइल से क्या है कि बहुत गलत रेज निकलती है, वो खिलाड़ी के लिए भी और एक साधारण आदमी के लिए भी बहुत नुकसानदायक रहती है। इसलिए इसका बहुत सीमित उपयोग करना चाहिए जब आवश्यकता हो, वरना इससे मोबाइल से हर खिलाड़ी को दूर रहना चाहिए। क्योंकि खिलाड़ी जब सारे दिन मोबाइल में लगा रहेगा तो उसका रेस्ट नहीं होगा और शाम का जो इवनिंग का जो उसका वर्कआउट होगा वो ढंग से नहीं कर पाएगा और जब वर्कआउट ढंग से नहीं होगा तो उसकी परफॉर्मेंस भी सही नहीं आएगी। इसलिए इन तरीकों को दूर रखें।
सर, आपको किन से प्रेरणा मिलती है?
देखिए, मैं तो मेरे पिताजी जो थे बड़े अच्छे फुटबॉल के और कबड्डी के बहुत अच्छे खिलाड़ी थे। तो मेरे को मेरे पिताजी से ही प्रेरणा मिली कि मैं उनको देखता था, फिर उन्होंने मेरे को सहयोग भी किया। पहले क्या हम जब दौड़ते थे तो कोई साधन नहीं थे, लेकिन मेरे पिताजी जब मैं सांगानेर पे रोड रनिंग करता था तो साइकिल लेके मेरे साथ साथ चलते थे और मुझे प्रैक्टिस कराते थे। तो मेरा सबसे ज़्यादा जो मुझे मोटिवेट जो किया मेरे पिताजी ने किया, साथ में मेरी माँ ने किया, क्योंकि मेरी खुराक का सब चीज़ों का मेरी माँ ध्यान रखती थी। फिर मेरा छोटा भाई था, उसने मेरा ध्यान रखा। इस तरह से घर का पूरा सहयोग मुझे मिलता रहा, इसलिए मैं आगे बढ़ा।
आजकल के जो भी युवा खिलाड़ी है उनको आप क्या सजेशन देना चाहते हो डाइट को लेकर, कैसे क्या डाइट लेनी चाहिए क्या नहीं?
देखिए, आज के जो बच्चे हैं मैं उनको यही कहना चाहता हूँ कि जो डाइट आपको उतनी लेनी है जितनी आवश्यक है, और दूसरा डाइट वही लेनी है जो हम उसको पचा सकें। अब जैसे मैं किसी भी खिलाड़ी को कहूँ भाई आप दो किलो दूध पी लो, अगर उसको पाव भर ही दूध नहीं पच रहा है तो उसको दो किलो दूध पीने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए हर खिलाड़ी को अपने फिजिक के हिसाब से, अपने फिजियोलॉजिकल सिस्टम के हिसाब से खुराक लेनी चाहिए। उसमें प्रोटीन भी होना चाहिए, उसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी होना चाहिए, और जैसे सब तरह की जो भी एक सभी चीज़ों का मिश्रण होना चाहिए, चाहे वो शाकाहारी हो चाहे वो मांसाहारी हो। ऐसा नहीं है कि एक ही एक चीज़ ज़्यादा खाए और चीज़ों की कमी हो। तो हमारा जो भोजन है वो बिल्कुल संतुलित होना चाहिए, जिससे कि हमें हर तरह के मिनरल्स मिलते रहे। क्योंकि जब खिलाड़ी दौड़ता है तो उसमें पसीना बहुत ज़्यादा निकलता है, उसमें बहुत ज़्यादा बायोलॉजिकल चेंजेज आते हैं, तो वो सब क्या रेस्ट और खुराक से ही उनका मैनेजमेंट होता है। इसलिए खिलाड़ी को सभी तरह की डाइट अपने मिक्स करके और उनको लेना चाहिए। और दवाइयों से किसी भी खिलाड़ी को मैं बता दूं, कोई भी खिलाड़ी दवाइयों से एक बार, जैसे हमारे एक कहावत है, काठ की आंडी एक ही बार चढ़ती है, तो कोई खिलाड़ी एक बार अच्छा परफॉर्मेंस कर दे सकता है, लेकिन दवाइयों से ज़्यादा दिन कोई भी खिलाड़ी नहीं चलता। इससे खिलाड़ी का क्या इंटेस्टाइन ख़राब हो जाएगा, उसकी किडनी ख़राब हो जाएगी और सारा जो भी हमारा फिजिकल फिजियोलॉजिकल सिस्टम है वो डैमेज हो जाएगा। इसलिए खिलाड़ी को एक संतुलित आहार लेना चाहिए और जो उसको सूट करता हूँ।
सर, आप Rajasthan में अभी कौन से पद पर हो?
मैं Rajasthan एथलेटिक संघ का प्रेसिडेंट हूँ और जयपुर डिस्ट्रिक्ट एथलेटिक एसोसिएशन का सचिव हूँ और एक संगठन है क्रीड़ा भारती, उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ।
आप नवयुवक खिलाड़ियों को क्या संदेश देना चाहते हो?
मैं सभी खिलाड़ियों को एक संदेश देना चाहता हूँ कि उनका काम खाली अपना लक्ष्य निर्धारित करना है और लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना है। अब जब भी हम ओलंपिक या एशियाड में या अन्य प्रतियोगिता में जाते हैं तो सारे विश्व के खिलाड़ी आते हैं, उनमें खाली तीन ही खिलाड़ी जीतते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन ही आते हैं। लेकिन किसी भी खिलाड़ी को अपने लक्ष्य प्राप्त में विचलित नहीं होना चाहिए और वहाँ प्रण करके जाना चाहिए कि मुझे में किस चीज़ की कमी रही जिससे कि मैं पदक नहीं जीत सका। तो अगली बार जब भी जाए तो मेहनत करें और जो अपनी कमी है उसको दूर करें और पदक प्राप्त करें, निराश न हो। मैं यही एक संदेश यूथ को और खिलाड़ियों को देना चाहता हूँ।
अब आपको पता चल ही गया होगा मैंने इसका नाम Sports Sufferchannel ही क्यों रखा। एक खिलाड़ी कितनी परेशानियां जूझने के बाद में अपने गोल्स अचीव कर पाता है। मेरा इस चैनल का बनाने का उद्देश्य ये है कि आज के जो भी खिलाड़ी है उनको प्रेरणा दे सकूं कि ये जो भी पुराने खिलाड़ी थे कैसे क्या स्ट्रगल करके अपने गोल्स अचीव कर पाए। ये वीडियो अच्छा लगा और इससे आपको कुछ भी प्रेरणा मिली तो आप लाइक कर दीजिए, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, क्योंकि इससे आपको अपडेट मिलती रहेगी जो भी हमारा नया वीडियो आएगा, जो भी हम खिलाड़ियों से रूबरू करवाएंगे आपको। और जितना ज़्यादा शेयर कर सके उतना शेयर करें।